जाहिन दोस्त आज हम आपको बताने जा रहे हैं पदार्थों का उवर्गी करन पदार्थों का उवर्गी करन कैसे कैसे होता है और क्या क्या है सबसे पहले आपको बता देना चाहते हैं कि पदार्थ जो है इसे अवस्था के अधार पर तीन वर्ग में बढ़ता हुए बतलब तीन परकार की होता है कि ठोस कि दराब कि गई कि ठोस हम उसे कहते हैं जिसकी अकार वाइतन दोनों निष्चित होता हुए हम ठोस कहते हैं अवस्था कदार्थ तीन परकार के और अकार के अधार पर भी पदार्थोता है तीन परकार की तात्र वियोगी क्मीश्रा तात्र वियोगी क्मीश्रा अजब कि यह वा होता है रसाइनिक सा रचना कधार्प पदार्थ दो परकार की सूध पदार्थ और असूध पदार्थ सूध है और असूध के अंदर में आता है तात्र वर योगी क्मीश्रा पदार्थ के मतलब आख समा और मिश आगातो के हैट टेलिया अक्सी जान शदर और मिशलब के अंतरा आता ओग्यें और aider व केलuju डल्हें जेल बालू चि नि और समाग मिश्रण के अंतर्गा worry जल précédent अबाईउ जल उब्रेुल में नमक का coherent और समाग मिश्रण में पागाजब में जो आपको भी। सब्सक्राइब नि talked । रहा एकार के था आपकर में प downturgh चैसले कोर्फ बाति जबकी पदाऋ ऑस्ता जबकी फटार अधार होता है शूदी के रहा होता है हुआ कि RS तो जाही।